प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं मॉडल प्रश्न पत्र एक, राजकीय बालिका उच्चतर माध्यमिक विद्यालय प्रयागराज, उत्तर प्रदेश का। ये राजकीय बालिका उच्चतर जो माध्यमिक विद्यालय है, यहाँ पर जो प्रश्न पत्र बनाए जाते हैं, इसमें से ज्यादातर जो बोर्ड है ना, क्वेश्चन उठा के दे देता है। सबसे बड़ी बात बता रहा हूँ। और इसके आदर्श प्रश्न पत्र आपको बहुत सारे विषय के मिल जाएंगे, अगर आप प्राप्त कर सकते हैं तो इस विद्यालय से आप प्राप्त करना चाहें तो कर सकते हैं, हालांकि इतना आसान नहीं है। और ये आदर्श प्रश्न पत्र आप एक देख रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक लिखा हुआ है। ऐसा ही और भी आदर्श प्रश्न पत्र इस स्कूल का बनता है, यानी कि इस विद्यालय से बनता है, और उनमें से प्रश्न आते ही आते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जाते हैं। अगर मान लो कि ये प्रश्न पत्र अगर आपका एग्जाम में आ जाता तो आप कितना स्कोर करते, ये आप देख करके ही अंदाजा लगा सकते हैं। ठीक है, आपको पता ही है कि आपके खंड अ और ब में बटा हुआ रहेगा। बाकी प्रश्न पत्र जो है इसमें आपको ओएमआर शीट पे भी भरना है, एक अंक के प्रश्न बीस रहेंगे। तो खंड अ जो है आपका बहुविकल्पीय रहेगा। इसमें उपखंड क की बात करें तो यहाँ पर देखिए, आप देखते हैं, आप अंदाजा लगाइएगा कि आप कितना इसमें से सही कर सकते हैं, क्योंकि वाकई में ये प्रश्न पत्र गजब का डिजाइन किया गया है। अगर ये प्रश्न पत्र आपके एग्जाम में आ जाता तो बहुत सारे बच्चे पछताते। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, अनंत एवं उत्तल दर्पण के ध्रुव पी के बीच रखी एक वस्तु का प्रतिबिंब कहां और किस प्रकृति का होगा। ध्यान रखना है क्या बोल रहा है, अनंत, ठीक है, तो अनंत से आप उसको रखेंगे ध्रुव के बीच में। अगर हम इसका डायग्राम पहले ड्रॉ करके अगर समझ लें तो ज्यादा बेहतरीन रहेगा आप लोगों के लिए। तो सभी को पता है कि आपका जो दर्पण होता है कुछ इस तरह से होता है, उत्तल हो रहा है तो उसके पृष्ठ जो है पीछे वाला ले लेंगे, तो हम इसके आधे पृष्ठ को मिटा देते हैं। तो इस तरह से आपका उत्तल दर्पण बनता है। अगर हम लाइन की बात करें तो लाइन कुछ इस तरह से आपका ड्रॉ हो जाता है, जो आप प्रिंसिपल एक्सिस या मुख्य फोकस कहते हैं। ठीक है, तो ये आपकी लाइन हो गई, इसको हम सेंटर में कर लेते हैं। अब थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीज है जो आप देख सकते हैं और समझ भी सकते हैं। यहाँ पे बोल रहा है कि जो वस्तु है आपकी वो कहीं अनंत से, और जो है आपका प्रिंसिपल जो एक्सिस होता है जिसको ध्रुव बोलते हैं, पी से डिनोट किया जाता है, वो पी कहाँ होता है आपका, इस जगह पे पी होता है। ठीक है, इस सेंटर पे पी होता है। और कहीं अनंत जो है आप बोल सकते हैं अनंत कहीं बहुत दूर होगा, तो बहुत दूर मान लेते हैं इस, इस दर्पण से जो है आप बोल रहा है कि उत्तल दर्पण की बात कर रहा है। ठीक है, तो उत्तल दर्पण बहुत ध्यान रखना है कि उत्तल दर्पण की बात कर रहा है, और उत्तल दर्पण के ध्रुव से, ध्रुव के बीच में, ठीक है, ध्रुव के बीच में कहां से, अनंत से कोई जो वस्तु रखी गई है अनंत और ध्रुव के बीच में, तो ध्रुव तो ये है और अनंत हम मान लेते हैं इसके साइड में कहीं भी होगा। तो अब देखिए इसके अगर ध्रुव की बात करें तो यहाँ पर सीधा सीधा हम कह सकते हैं कि कहीं वस्तु यहाँ रखी होगी तो वस्तु यहाँ रख देते हैं, तो यहाँ पे हमने उस वस्तु को रखा। इस तरह से हम उल्टा नहीं बल्कि इसको सीधा कर लेते हैं। तो वस्तु कुल आपका मान के चलिए कि वस्तु इस तरह से रखी गई है। ठीक है, तो इस तरह से कोई वस्तु जो है ध्रुव से दूर अनंत पे कहीं रखी गई है, ये बोल रहा है अनंत और ध्रुव के बीच में कहीं रखी गई है, तो ध्रुव ये है और अनंत कहीं दूर होगा और उसके बीच में ये वस्तु आपको दिखाई दे रही है। आपको पता है कि बिंब बनाने के लिए एक लाइन चाहिए आपको पैरेलल, और आपको ये भी पता है कि इसकी फोकस कहाँ होगी, तो फोकस जो है आपका यहाँ पर पी से उतनी ही दूरी पर फोकस होती है, और उतनी ही दूरी पर जितनी दूरी पर आपने फोकस बनाया उतनी ही दूरी पर आप सेंटर ऑफ कर्वेचर बनाएंगे। ये होता है आपका, यानी कि पी से एफ की जो दूरी होगी सपोज करिए, उतनी ही दूरी पी से एफ जो लिया है उतनी ही दूरी सी की होगी। ये आपको सबको पता है सेंटर ऑफ कर्वेचर का। तो यहाँ पर जो है इस लाइन को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है, तो इस लाइन को और एक्सटेंड कर दीजिए, तो हम इसको थोड़ा सा और लंबा कर देते हैं ताकि सी भी कवर हो जाए। अब जो है आपको इसका आरेख बनाना है, तो यहाँ सबसे पहले एक जो है आप सीधे सीधे दर्पण के आप जो यहाँ मुख्य अक्ष है इसके पैरेलल लेके जाओगे एक लाइन। पैरेलल वाली जो लाइन होती है यानी मुख्य अक्ष के समांतर वाली लाइन कहाँ जाती है, तो वो ऐसा लगेगा कि वो फोकस से पास हो रही है। तो कुछ इस तरह से ये फोकस से पास होती हुई आपको दिखाई देगी, ठीक है ना। लेकिन ये एक्चुअल में तो भाई दर्पण के पीछे तो पास होगी नहीं, तो ये दर्पण से किधर चली जाएगी, टकरा करके इस तरह से चली जाएगी। यानी कि अगर मैं कहूँ तो दर्पण से हम बात करें तो यहाँ पर जो ये आपकी लाइन होगी ये कैसी होगी, डैश डैश लाइन होगी, है ना, क्योंकि हम इसको पीछे बढ़ाना पड़ेगा, दर्पण के पीछे बिंब बनने वाला है। तो इस तरह से आपकी डैश डैश लाइन होगी, तो ये आपकी डैश डैश लाइन हमने बना दी। अब हमारी जो यहाँ से रे आई थी, आपने अभी देखा कि ये रे हमने डाली एक जो समानांतर है प्रिंसिपल मुख्य अक्ष के, ये क्या है आपका, ये आपका मुख्य अक्ष है ना, प्रिंसिपल एक्सिस है, मुख्य अक्ष। अब मुख्य अक्ष जो है इसके समानांतर कोई लाइन आती है तो वो दर्पण से टकरा करके, ये दर्पण है आपका, इस तरह से दर्पण होता है, ठीक है, तो दर्पण से टकरा करके वो ऐसे क्रॉस करती है जैसे कि वो फोकस से निकलती हुई दिखाई देगी। अगर हम पीछे एक्सटेंड कर रहे हैं देखो फोकस से पास हो रही है। और एक किरण हमें और चाहिए जो कि हम अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कराएँ उसको, तो यहाँ से अगर मैं किरण एक ले लूँ यहाँ से और उसको सेंटर ऑफ कर्वेचर से इस तरह से पास कराऊं तो देख रहे हो आप ये जैसे ये रेखा जिस हिसाब से जाती है, यानी कि जो सी से जाएगी वो सी से जाकर के ऐसे जा रही है तो सी से वापस इस तरह से आती हुई प्रतीत होती है, यानी कि उसी लाइन में जाती है उसी लाइन में आती है। यानी कि अब आपने देखा कि ये जो लाइन है आपस में ये दोनों लाइन कहाँ कट रही है, इस जगह पे एफ से पहले और पी के बीच में, एफ और पी के बीच में कट रही है। यानी कि जो हमारा प्रतिबिंब बन रहा है, आपने देख लिया होगा प्रतिबिंब जो है छोटा बन रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रतिबिंब तो आपका छोटा बन रहा है, तो हम यहाँ पे प्रतिबिंब बना देते हैं कि ये प्रतिबिंब आपका छोटा बना, और छोटा कैसा बना है तो आप कह दोगे कि ये छोटा भी बना है और साथ ही साथ कैसा बना है, उल्टा भी बना है, सीधा ही बना है, तो सीधा आपका इस तरह का प्रतिबिंब बना, आप देख सकते हैं। तो ऐसा प्रतिबिंब जो बना हुआ है ये छोटा है और आभासी भी है क्योंकि ये दर्पण के पीछे बना है, तो कैसा होगा, आभासी होगा। और देख रहे हो कि प्रतिबिंब जो है सीधा बना हुआ है, तो हम ऑप्शन आप देख सकते हैं दर्पण के पीछे पी और एफ के बीच बना हुआ है, आभासी भी है और सीधा भी है, तो ऑप्शन नंबर एक सही होता है। अगर आपने ये डायग्राम नहीं सीखा है तो इसके लिए अलग से वीडियो मैंने बना दिया है, फिर भी मैं आपको इसको समझाते हुए चल रहा हूँ। नेक्स्ट पार्ट की बात करते हैं, तो आपको अंदाजा लग चुका होगा कि पहला क्वेश्चन कैसा था। अब दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं और आपके मन में ये ख्याल जरूर आ रहा होगा।
ऐसी परीक्षा लेना क्या जरूरी है?
चलिए आप देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे प्रकाश का वह गुण जिसके कारण आसमान नीला दिखाई देता है वह है, तो प्रकाश का वह गुण कौन सा होता है, तो वो गुण होता है प्रकीर्णन का, ठीक है ना। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सभी अपने पहले आंसर्स को सोचें समझें, उसके बाद ही आंसर मिलाएँ। पहले मैं आपको सोचने का समय दे रहा हूं। इसके बाद जो है प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को तीन बराबर भागों में काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में संयोजित कर देते हैं। यदि संयोजन का तुल्य प्रतिरोध आर डैश है तो आर अपॉन में आर डैश का अनुपात का मान जो है आपको बताना है। तो आप सिंपल सा बता सकते हो कि भैया इसका अनुपात का मान क्या होगा, क्योंकि आपने ये चीज सीखी है और मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको बताया है।
इसमें क्या है, इस, इसने बोला समतुल्य प्रतिरोध निकाल लेते हैं तो एक बटे आर निकालेंगे, ठीक है। और समांतर ये क्या बोला है, देखिए समांतर क्रम में संयोजन है, तो यहाँ पे यानी कि कितने टुकड़े करा है इसने, देखिए ध्यान से तीन टुकड़े किया है, ठीक है। तो तीन टुकड़े का मतलब हो गया कि तीनों जो है बराबर होंगे, तो तीन बटे आर, ठीक है, प्लस तीन बटे आर, फिर आपका एक और तीसरा टुकड़ा तीन बटे आर, ठीक है। तो तीनों टुकड़े हो गए। अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर तीन और तीन छः और तीन तीन नौ, यानी कि टोटल जो एलसीएम तो आर ही आएगा, जब आर आएगा तो तीन प्लस तीन प्लस तीन यानी कि नौ बटे सीधा सीधा आर हो गया। तो हमारे पास ये नौ बटे आर आ गया। अब हम कह सकते हैं यानी कि वन अपॉन में आर डैश निकाल रहे हैं, ठीक है। अब वन अपॉन में are no one upon R dash equals to nine upon में आर आया। हमें से पूछा क्या है, आर अपॉन में आर डैश निकालना है, तो हम इसको क्या कर लेते हैं, अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बटे आर डैश जो ये निकाला हमने, ये इसका मान आया नौ बटे आर, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें तो इस आर को उधर ले जाऊँ तो ये आर बटे आर डैश बन जाएगा। तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि ये जो है आर बटे आर डैश बराबर क्या हो जाएगा, नौ तो यहीं था ही, और उधर वाला एक इधर आ गया, ये वाला आर उधर गया, ये वाला एक इधर आ गया, तो ये नौ बटे एक हो गया इस तरह से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल कि ये कैसा आ रहा है आपका आंसर। तो नौ बटे एक का मतलब क्या होता है, नौ ही होता है, ये भी आप देख सकते हैं। तो जब नौ बटे एक का मतलब नौ ही होता है तो इसका जो है आप सिंपली क्या कह सकते हैं, इसका अनुपात क्या आ गया, तो इसका अनुपात आ गया नौ अनुपात एक, ठीक है, नौ अनुपात एक, आप देख सकते हैं नौ अनुपात एक लिख सकते हैं। अब एक नौ अनुपात एक लिखें या ना लिखें कोई इश्यू नहीं है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। नौ जो है इसका आंसर आ रहा है, इसका अनुपात जो है वो नौ आ रहा है, हालाँकि यहाँ पे दिया नहीं है तो आप इसको कह सकते हैं नौ अनुपात एक है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, विद्युत शक्ति का मात्रक है। विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत शक्ति का सभी को पता है कि पावर जो होती है वाट में नापी जाती है, तो वाट इसका मात्रक हो जाएगा। प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने का नियम जो है फ्लेमिंग का राइट हैंड नियम है, तो फ्लेमिंग का राइट हैंड नियम को हिंदी में दाएँ हाथ का नियम कहते हैं, तो ये ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, किसी धारावाही चालक में बहने वाली धारा आई तथा जो लंबाई एल को लंबवत बी तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है, उस पर लगने वाला बल, देखो इसको अभी मैं डेरिवेशन कराऊं छोटी सी तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो इसका जो फॉर्मूला होता है ना, मैं बता देता हूँ, एफ इक्वल्स टू, जब आपको I L और बी तीनों दे रखे हो, जब धारा दे रखी हो, ठीक है, ध्यान रखना धारा दे रखी हो, लंबाई दे रखी हो और तीव्रता दे रखी हो, ठीक है, ध्यान रखना ये लंबवत बोल रहा है। तो इसका फॉर्मूला जो फोर्स का होता है ना, तो यहाँ पर जो है क्या बोल रहा है, उस पर लगने वाला बल, बल की बात कर रहा है, बल क्या है, फोर्स, फोर्स को हम हिंदी में बल कहते हैं। तो इस बल का फॉर्मूला जो होता है वो आई इंटू, ठीक है, धारा गुणा में जो हमारा लंबाई होता है उसका सदिश इनटू में जो हमारा चुंबकीय क्षेत्र होता है उसका सदिश लेते हैं, ठीक है, इस तरह से लेते हैं। अगर हम आई इंटू इसके सदिश को खत्म करें तो ये एल इंटू बी हो जाएगा, ठीक है। अब जब सदिश ये तीर ऊपर वाले खत्म होते हैं तो इसके साथ एक साइन टर्म जो हो जाता है, साइन थीटा, ठीक है। अब साइन थीटा का मान क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, लंबवत है, लंबवत का मतलब होता है नब्बे डिग्री, आपको सभी को पता है। तो थीटा का मान कितना आ गया, तो वह एल, ये I into L into B और साइन थीटा की जगह क्या रख दूँगा, 90 रख दूँगा, तो साइन 90, क्योंकि लंबवत क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखना है बस, ये सिंपल सा फॉर्मूला होता है। जब इसका वेक्टर हटाओगे, उसके ऊपर से तीर हटाओगे तो साइन थीटा लग जाता है, ध्यान रखना है। तो 90 का मान आप जानते हो एक होता है, अगर आपने मैथमेटिक्स ढंग से पढ़ी है तो।
तो I into L into B हो गया, क्योंकि इसके साथ में साइन 90 का मान क्या होता है, एक होता है, एक गुणा करोगे तो यही आएगा। तो I into B into L हो गया, तो इसमें आपका ऑप्शन कौन सा है, सी ऑप्शन करेक्ट है, बस सिंपल सा ही है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आप सोच सकते हो कि अगर ये क्वेश्चन पेपर अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो आप क्या कर पाते। यहाँ पे सातवां जो प्रश्न है, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, तो सूर्य की ऊर्जा जो बनती है या उसका स्रोत जो मुख्य रूप से माना जाता है वो नाभिकीय संलयन माना जाता है, तो यहाँ बी ऑप्शन आपका करेक्ट होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर खंड उपखंड ख, अब यहाँ पर जो है आपके केमिकल रिएक्शन है, अभी आपने फिजिक्स देखा, अब आते हैं केमिकल जो आपकी केमिस्ट्री है उससे फिर बायोलॉजी के क्वेश्चन आएंगे। तो इस तरह से 20 बहुविकल्पीय प्रश्न आप देखेंगे। रासायनिक समीकरण, आपको बता दूं कि ये इस तरह का क्वेश्चन पेपर है जो आप कभी घबरा रहे हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। फिर खंड ब जो है आपका शुरू होता है, तो उससे पहले खंड अ में जो 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है उनको देखते हैं। और मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपका मॉडल पेपर जो वन हमको स्कूल से मिला है और भी मॉडल पेपर मैं कवर कर पाऊँ, वहां से मंगवा पाऊँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को आसानी हो पाए। तो यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां, रासायनिक समीकरण आपको दिया है B A C L two, ये जलीय है, ध्यान रखना है यहाँ पर, और ये भी आपका H two S O four जो है ये भी आपका सल्फ्यूरिक एसिड जो है ये भी आपका जलीय है। जब ये रिएक्शन कर रहा है तो आपको दे रहा है B A S O four, ठीक है, जो कि ठोस में बदल जा रहा है, और साथ में H C L hydrochloric acid बन रहा है जो कि जलीय है। जब ठोस में अवक्षेप बनता है तो ठोस अवक्षेप को क्या कहते हैं, अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो हम यहाँ पे डबल डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है, यहाँ पे कि Cl जुड़ करके किससे जा रहा है, H से जुड़ रहा है, देख रहे हो यहाँ पे H है ना, इस H से ये Cl जाके जुड़ जा रहा है, और जो है ये SO4 जो है Ba से जुड़ जा रहा है। आप यहाँ देखोगे तो Ba के साथ SO4 है और H के साथ ये Cl लग गया। तो अगर ये हम करें तो ये द्विविस्थापन भी है, ठीक है। तो द्विविस्थापन अगर आता है ऑप्शन में तो द्विविस्थापन भी हम बोल सकते हैं, ठीक है। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसको बोला जाता है। अवक्षेपण अभिक्रिया, प्रेसिपिटेट अभिक्रिया यानी प्रेसिपिटेट रिएक्शन भी बोला जाता है। तो अवक्षेपण अभिक्रिया सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया। आप सोच सकते हैं कि ये एग्जाम पेपर जो आप अभी देख रहे हैं, अगर ये आपके एग्जाम में <laughs> आता तो धावन सोडा का रासायनिक सूत्र बताइए। तो धावन सोडा का रासायनिक सूत्र मेरे हिसाब से सभी ने याद कर लिया होगा, और उसका फॉर्मूला जो होता है N A two C O three into ten H two O होता है। तो सी ऑप्शन फिर से आपका करेक्ट होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण जो है आपको one into ten to the power minus twelve mole per litre है, इस विलयन का पीएच होगा। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। देखो पता नहीं आपको क्लास में कराया नहीं कराया, पीएच का जो मान निकालते हैं तो पीएच के मान के लिए हम क्या करते हैं, लॉग टर्म यूज करते हैं। तो आपको अगर याद नहीं है तो याद कर लीजिए, अगर आपको पढ़ाया नहीं तो, क्योंकि बहुत सारे सिलेबस में ऐसी चीजें हैं जो अध्यापक कभी स्कूल में पढ़ाते नहीं है। मैं आपको सही बताऊं, अध्यापक बहुत सारी चीजें पढ़ाना भूल जाते हैं या फिर पढ़ा नहीं पाते हैं क्योंकि वो टॉपिक को समझ नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर पीएच जो है उसका फॉर्मूला जो होता है आपका सीधा सीधा माइनस लॉग, ठीक है, और H plus ion, इस तरह से ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये जब कब हमारे को जब H plus ion का निकालना होता है पीएच, ठीक है। अब हमारा इसका फॉर्मूला जो है पीएच का निकालने से पहले हमारे को जो सांद्रण दे रखा है उसको देख लेते हैं। तो हमारे को इसका सांद्रण कितना दे रखा है, किसका दे रखा है, हाइड्रोक्साइड का दे रखा है। एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण इतना है। तो इनका एक फॉर्मूला और होता है, इसी के नीचे हम लिख सकते हैं कि जो H plus ion होता है ना, हम कहते हैं H plus ion जो है, ये जो हाइड्रोक्साइड है यानी कि HO ion जो है, या OH बोल सकते हैं, OH नेगेटिव आयन, इन दोनों का गुणा ये हमारे को दे रखा है, कितना दे रखा है, एक इंटू दस की घात माइनस बारह।
ठीक है, ये दे नहीं रखा, ये हमारा सॉरी क्वेश्चन में दे रखा है, ये OH का सांद्रण दे रखा है, किसका? OH का सांद्रण। और इन दोनों का जो सांद्रण होता है वो होता है एक गुणा में दस की घात माइनस चौदह, ठीक है, ये ध्यान रखना, इन दोनों का गुणा जो होता है वो ये फॉर्मूले में ये वैल्यू होती है, बहुत रेयर, बहुत कम स्कूलों में ये कराया जाता है, ध्यान रखना इस चीज़ को मैं बता रहा हूँ। अब यहाँ से मुझे OH का वैल्यू तो दे रखी है कि OH की वैल्यू ये क्या है, OH माइनस की वैल्यू दे रखी है, ठीक है। तो OH नेगेटिव की वैल्यू हमारे पास one into ten to power minus twelve है। OH की वैल्यू को मैं अब मेरे को H प्लस निकालना है, क्योंकि मुझे पीएच किसका निकालना है, H प्लस का, तो मेरे को OH को उधर ले जाना है, तो H प्लस यहीं छोड़ दूं, H प्लस यहीं छोड़ा, ठीक है, तो इसको ले गए one into ten to the power minus चौदह बटे क्या हो गया, ये OH नेगेटिव आयन नीचे आ जाएगा, क्योंकि इधर गुणा है और ब्रैकेट के इधर आता है तो क्या होता है, भाग, मैथमेटिक्स फिर से यूज हो रहा है। अब OH का मान मेरे पास दिया हुआ है, ये एक गुणा में दस की घात माइनस बारह है। अब मैं यहाँ पे रख रहा हूँ वैल्यू, ठीक है, तो ये तो मेरे पास ऊपर तो एक गुणा में दस की घात माइनस चौदह है ही, और नीचे OH का मान मुझे दे रखा है एक गुणा में दस की घात माइनस बारह, तो एक गुणा में दस की घात माइनस बारह। अब मैं इसको सॉल्व करूँ तो माइनस दस की घात को ऊपर ले जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ऊपर जो है एक गुणा दस की घात माइनस चौदह है, और इसको जब ऊपर ले जाऊंगा तो ये गुणा हो करके क्या हो जाएगा, ये ऋणात्मक है तो ऊपर जाके धनात्मक यानी पॉजिटिव हो जाएगा, नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो दस की घात क्या हो जाएगी यहाँ पे बारह हो जाएगा, दस की घात बारह हो गया। तो यहाँ पर जो मेरे पास H प्लस आयन जो आ रहा है उसका सांद्रण कितना आएगा, ये माइनस का है तो यहाँ पे आ गया दस की घात माइनस दो, ठीक है, ये हमारे पास आ गया क्योंकि ये बारह प्लस का है और चौदह माइनस का है तो माइनस वाली संख्या आएगी, तो हमारे पास आ गया दस की घात माइनस दो। ये क्या आ गया हमारे पास, H की, H प्लस की सांद्रण आ गई, ठीक है, H प्लस का सांद्रण आया, लेकिन पीएच नहीं आया, पीएच अभी मुझे निकालना है। देखो पीएच का फॉर्मूला मैंने लिखा है, अब पीएच निकालना है तो क्या करना है, सीधा सीधा पीएच का फॉर्मूला मुझे पता है, तो पीएच के लिए हम माइनस लॉग, ठीक है, और H प्लस आयन कितना आया, ten to the power minus, तो ten to the power minus two कर देते हैं, ठीक है। अब हम पता है कि पावर को जब आगे ले आते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये भी माइनस का, ये भी माइनस का, तो यहाँ पे आ जाएगा टू लॉग टेन, और लॉग का जो बेस होता है ना, आधार जिसको हम हम दस ही लेते हैं हमेशा, ये आपको हमेशा जिंदगी में याद रखना है, लॉग की जो आधार होती है वो दस ही लेते हैं। दस लॉग दस जो होता है, ये आप आप देख रहे हैं ये वाली चीज जो है ना, ये एक के बराबर होती है, किसके, इसका मान क्या होता है, लॉग टेन बेस टेन, और इसका लॉग टेन बेस टेन होता है ना, तो इसको हम मान लेते हैं एक, इसका मतलब मान होता है, स्टैंडर्ड मान होता है एक, यानी कि दो गुणा में एक बराबर क्या हो गया दो। तो मेरे पास सीधा सीधा इसके पीएच का मान हमने निकाल लिया, और पीएच का मान क्या आया, दो, दो आया। तो अब यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन दो भी है, चार भी है, माइनस दो है और माइनस चार है, तो हमारा आंसर ए ऑप्शन करेक्ट होता है इसका। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन किस औषधि का उपयोग किया जाता है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है और ये पहला क्वेश्चन है जिसको आपने फटाफट कर दिया होगा, एंटासिड को उपयोग किया जाता है अपच के उपचार के लिए, गैस के लिए, ठीक है। इसके बाद में ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस बनती है, तो ठंडे जल से जब भी आपका धातु रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस बन जाएगी। अच्छा, तो यहाँ पे आंसर कौन सा हो जाएगा, सोडियम, हम लिख देते हैं इसका आंसर हो जाएगा सोडियम, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ठंडे जल से जब भी कोई आपका आयन जो सोडियम रिएक्शन करता है, ठीक है, तो हाइड्रोजन गैस मिलती ही मिलती है। धातु जब रिएक्शन करेगा तो क्या होगा, और सबसे ज्यादा रिएक्शन यही करता है, ठीक है, धातु जो है ये आपका सोडियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव होता है। इसके बाद प्रोपेनॉल का फॉर्मूला बताना है। प्रोपेनॉल का फॉर्मूला क्या होता है सभी को अच्छे तरीके से याद है, क्योंकि सोडियम धातु का एक टुकड़ा आप डालते हो ना जल में, तो यह अभिक्रिया करके क्या देता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ में क्या निकलता है, आपका हाइड्रोजन गैस भी निकलती है, ठीक है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस भी निकलती है, ध्यान रखना है। प्रोपेनॉल है, प्रोपेनॉल का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। प्रोपेनॉल का फॉर्मूला अगर आपको याद है, सिंपल सा फॉर्मूला होता है सी एच एट ओ। अब यहाँ पर देखिए ये प्रोपेनॉल का फॉर्मूला मैंने लिख दिया कि ये प्रोपेनॉल का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे मैच कर लीजिए, जहां पर हाइड्रोजन आठ मिले पहले वहां रुकिए, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है पांच और एक छह, ये तो होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर हाइड्रोजन कितना है सात और एक आठ, ये तो है, और यहाँ पर भी आपका हाइड्रोजन कितना है पांच और एक छह, ये नहीं होगा। यहाँ पे छह हाइड्रोजन है और एक सात, ये भी नहीं होगा। हाइड्रोजन छह है और एक ये सात है, तो यहाँ पे भी तीनों ऑप्शन गलत हो गए, एक ऑप्शन सही है, तो ऑब्वियस सी बात है सी थ्री है, ठीक है, एच एट तो सात और एक आठ हो गया, और ऑक्सीजन एक है, ये रहा, तो ये पूरा का पूरा बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर तत्व एक्स एक्स सी एल टू सूत्र वाला एक क्लोराइड बनाता है, ठीक है, जो एक ठोस है तथा जिसका गलनांक अधिक है। आवर्त सारणी में वह संभवतः किस समूह के अंतर्गत आएगा। देखो जब ये एक्स सी एल टू आपका क्या बना रहा है, ये आपका क्लोराइड बना रहा है ना, ठीक है, क्या बोल रहा है, क्लोराइड बना रहा है, यानी कि एक्स तत्व जो है इसके इलेक्ट्रॉन की संख्या, अगर ये क्लोराइड बना रहा है तो इसके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो ही होगी। ध्यान रखना ये बात, जब ये क्लोराइड बनाते हैं तो इनके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, दो ही होती है, और दो इलेक्ट्रॉनों की अगर संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, संयोजक इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होगी, इसका मतलब जो है उसके बाह्यतम कक्ष में यानी कि आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कितनी होगी, दो होगी बाह्यतम सेल में। अगर बाह्यतम सेल में, बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होगी तो ये कौन से आवर्त सारणी में, कौन सी श्रेणी में आते हैं, बस ये ध्यान रखना है आपको। जब भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या अगर बाहरी कक्ष में दो होती है तो सारे के सारे आवर्त सारणी के वर्ग नंबर, वर्ग नंबर दो में आते हैं, ठीक है। और वर्ग दर, वर्ग नंबर दो में आपके कौन कौन से तत्व हैं, बी है आपका, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, और क्या है, बेरिलियम है, स्टार्डियम है, ठीक है, रेवाडियम है, ये सारे के सारे हैं। ऑप्शन में हमारे को मैग्नीशियम दिख रहा है, बाकी और कोई ऑप्शन में है नहीं यहाँ पर जो मैंने ऑप्शन लिखे हैं, तो मैग्नीशियम जो है हमारा आंसर हो गया। यानी कि अगर मैं इस बात को, इस फॉर्मूले को लिखना चाहूँ तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एम जी, तो M G C L two बना, ठीक है, क्लियर हुआ आपको, तो हमारा आंसर बी हो गया। इसके बाद ग पार्ट आ जाइए, बायोलॉजी में आ चुके हैं। हेमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हेमोग्लोबिन क्या करता है, ये रक्त के साथ ऑक्सीजन पहुंचाता है। अब ऑक्सीजन पहुंचाएगा तो ऑब्वियस सी बात है किसके काम आएगा, श्वसन के काम आएगा, तो ये ऑप्शन काम हो गया हमारा आंसर सही। निम्न में से कौन सा एक केवल जंतुओं में पाया जाता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। केवल जंतु में पाए जाने वाला चीज क्या है यहाँ पर, श्वसन देखो इंसानों में भी होता है, मानव में भी होता है और जंतुओं में भी होता है, तो ये तो है नहीं। मानव में हार्मोन और जंतुओं में भी हार्मोन होता है, पादप हार्मोन भी होता है। और वृद्धि जो है दोनों की होती है, मानव की भी होती है, जंतुओं की भी होती है। तंत्रिका तंत्र जो है मनुष्यों में नहीं बल्कि जंतुओं में पाया जाता है, ठीक है, तो ये केवल जंतुओं में पाया जाता है तंत्रिका तंत्र। पीयूष ग्रंथि पाई जाती है, पीयूष ग्रंथि जो है आपके मस्तिष्क, मस्तिष्क में पाई जाती है, तो पता है आपको, लेकिन मस्तिष्क में यहाँ पे दो ऑप्शन दे दिए, मस्तिष्क के पृष्ठ तल पर या फिर मस्तिष्क के, मस्तिष्क के अधर तल पर।
तो इसका आंसर हो जाएगा मस्तिष्क के पृष्ठ तल पर तल पर। ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, मानव में भ्रूण को पोषण मिलता है। मानव में भ्रूण जो होता है, यानी कि जो बच्चा होता है, उसको पोषण कहाँ से मिलता है? तो उसको पोषण मिलता है रक्त से। और उस रक्त से पोषण मिलता है, लेकिन वहाँ पर एक संरचना भी होती है जिसको हम प्लेसेंटा के नाम से जानते हैं, ठीक है, जिसको अपरा भी बोलते हैं। तो प्लेसेंटा जो है ये आपके भ्रूण को पोषण करता है। प्लेसेंटा ही जो है उसके आपके अपशिष्ट पदार्थों को उसके आप उसके माता के शरीर से बाहर निकालता है, उसको पोषण देता है, उसको सारे न्यूट्रिशंस देता है। समझ गए आप, प्लेसेंटा बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम अच्छी तरह जानते होंगे आप सभी लोग कि सर वो तो चार्ल्स डार्विन है। तो यस, वो सही है आपका ऑप्शन ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तालाब की साम्य सामान्य आहार श्रृंखला में उत्पादक, प्रोड्यूसर की बात कर रहा है, उत्पादक कौन होते हैं? तो उत्पादक देखो न कीट लार्वा होता है ना छोटी मछली होती है, पादप पलवक होते हैं, ठीक है, सी ऑप्शन जो है करेक्ट। सबसे पहले पादप, उसके बाद जो है पादप जो है कीट लार्वा उसको खाते हैं, छोटी मछलियां खाती हैं, छोटी मछलियों को बड़ी मछलियां खाती हैं, बड़ी मछलियों को बगुले खाते हैं, इस तरह से ये चैन चलती रहती है। तो ये सभी ना होकर के पादप पलवक आ जाएगा इसका सी ऑप्शन। तो 20 एमसीक्यू आपने देखे अभी और आपको अंदाजा लग चुका होगा कि आपने कितने सही किए होंगे। आप खुद अपना अंदाजा लगाइए कि आप कितने बढ़िया तरीके से प्रिपेयर हैं। इसके बाद आते हैं इसके खंड ब पे। खंड ब जो है इसमें का ऑप्शन जो दिया गया है इसमें बीस सेंटीमीटर, आप ध्यान देने और मेरे को आप कमेंट कर देना अगर आपको इसके आगे के सॉल्यूशन चाहिए, जो बड़े प्रश्न हैं इनके उत्तर चाहिए तो इसके लिए आप कमेंट करें और मैं नेक्स्ट जो आपका पेपर है उसको भी अपलोड कर दूंगा जल्द से जल्द। तो फटाफट इसको आप कमेंट कर सकते हैं। बाकी मैं प्रश्न आपको दिखाता हूं कि इस पेपर में ये प्रश्न कैसे रहे हैं, जो बालिका विद्यालय का क्वेश्चन पेपर है, इसमें आपका ये पहला न्यूमेरिकल है जो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। दूसरा क्वेश्चन है श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण प्रिज्म से कैसे होता है, चित्र बना करके समझाना है, ध्यान रखना यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इसके बाद जो है तीन प्रतिरोध की प्रतिरोधकता दे रखी है, ध्यान रखना प्रतिरोधकता दे रखी है, रेजिस्टिविटी दे रखी है, ठीक है। और इनका किस क्रम में संयोजन किया जाए कि इनका परिणामी प्रतिरोध का मान जो है चार, साढ़े चार ओम हो या फिर चार ओम हो, ठीक है, दोनों ही निकालने हैं आपको। इसके बाद विद्युत मोटर का सिद्धांत स्पष्ट करते हुए कार्यविधि समझानी है, इसका प्रयोग किस प्रकार के ऊर्जा में ऊर्जा रूपांतरण में होता है ये आपको बताना है, ठीक है। ये मैकेनिकल एनर्जी क्या करता है, काइनेटिक बनाता है, काइनेटिक से मैकेनिकल बनाता है। इसके अथवा में भी दिया गया है पार्ट, नाभिकीय संलयन तथा नाभिकीय विखंडन क्रियाएं क्या है, इसमें आपको बताना है कि ये क्या होती हैं। तीन प्लस तीन मार्क्स का है, ध्यान रखना है। इसके बाद उपखंड ख जो है आपका रासायनिक अभिक्रियाओं में से लिया गया है, यहाँ पे आपको समीकरण दिए गए हैं और इनको संतुलित करना है, ठीक है। ये सारे संतुलित संतुलित समीकरण मैंने करवाए हैं, बहुत सारे इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आप मॉडल पेपर में देख लेना, मैंने ऑलरेडी सॉल्व करवा दिया है, आपको बहुत सारे जवाब यहाँ से मिल जाएंगे। जो मैं सॉल्व करवाता हूँ उसको एक बार जरूर देख ले अगर आप चाहते हैं अच्छा स्कोर करना। खनिज तथा अयस्क में अंतर स्पष्ट कीजिए, ये भी मैंने बता दिया है उसी पेपर मॉडल पेपर में। और कार्बन के दो कौन से दो जो है विशिष्ट गुण है जिनके कारण कार्बन असंख्य यौगिक बनाता है, ये भी आप बता सकते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है और इसका भी आंसर दिया है। 2022 और 2023 का अगर मॉडल पेपर आपने नहीं देखा है जो इस चैनल पर मात्र उपलब्ध है पूरे सॉल्यूशन के साथ में, तो जरूर देख लें, नहीं तो क्या होगा कि आप मिस्टेक कर देंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस वहां से भी देखे जा रहे हैं। अथवा पार्ट की बात करें, आधुनिक आवर्त नियम क्या है, आधुनिक आवर्त सारणी के मुख्य लक्षण क्या है, ये आपको बताना है, ये भी क्वेश्चन मैंने कराया है आपको। पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है, इसकी क्रियाविधि आपको बतानी है। अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों में अंतर क्या होता है, लिंग सहन रोग क्या है और किन्हीं लिंग लिंग सहलग्न रोगों के नाम आपको बताने हैं और एक संकर क्रॉस के द्वारा मेंडल के पृथक्करण नियम को समझाना है और इससे प्राप्त पीढ़ी का जीन प्रारूप तथा लक्षण प्रारूप भी आपको बताना है। इसके बाद जो है आपका अथवा पार्ट में दिया गया संसाधनों के प्रबंधन से आप क्या समझते हैं और इनके द्वारा आप अपने समाज को कैसे लाभान्वित करेंगे, एक संक्षेप द्वारा जो है आपको लेख लिख करके समझाना है। तो इस तरह का ये प्रश्न पत्र जो आपने देखा और इनके सभी के आंसर्स भी मिल सकते हैं यदि आप कमेंट करते हैं। और बाकी मैं दूसरा पेपर भी आपके लिए इसका उपलब्ध कराने की कोशिश करूंगा, विद इन वन टू डेज आपके पास वो पेपर भी आ जाएगा। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो को देख करके आप समझ चुके होंगे कि पेपर का डिजाइन जो है आपके लिए कैसा हो सकता है, आपकी कल्पना से परे हो सकता है। इसलिए आप जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हम दे रहे हैं आपको उनको जरूर देखें, सॉल्यूशंस भी देंगे ताकि आप लोगों को ज़्यादा परेशान ना होना पड़े। आशा करता हूँ इस वीडियो को आपने शेयर कर दिया होगा। Thank you very much, have a good day.